हाँ जी तो गाइज़ क्या हाल चाल है सबके? थोड़ी दिनों पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि मैंने फीचर्स जो हैं बहुत सारे अनलॉक किए हैं। तो आज उसकी मैं फुल लिस्ट लेके आऊँ इस फीचर्स की। आइए डिस्कस करते हैं कौन कौन से वो फीचर्स हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल एम से स्टार्ट करना चाहूँगा। एम पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अभी यहाँ पे जो ऑयल टेम्परेचर है, पहले नहीं आता था, अभी यहाँ पे एक ऑयल टेम्परेचर जो है, आप देख पाएँगे आ रहा है। ठीक है जी। और उसके बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी रीफ्यूल क्वांटिटी। रीफ्यूल क्वांटिटी पहले यहाँ पे नहीं दिखती थी, अभी आपको देखने के लिए मिल रही है। और एक चीज़ ये है कि अभी जैसे आइडल गाड़ी है बिल्कुल रेस्ट पे है, हम चला नहीं रहे हैं तो ये जो है ना इल्यूमिनेशन, ये वाली, ये इल्यूमिनेशन जो है ना मैंने तकरीबन 50 परसेंट कराई है। पहले अगर आप ऐसे ही गाड़ी में बैठते हैं और कुछ नहीं करते ना तो ये बिल्कुल डल रहता है, सिर्फ़ जो नीडल्स है ना वो लिट रहती हैं और और बाकी का सारा ब्लैक रहता है। तो अभी ये 50 परसेंट इल्यूमिनेशन पे आ चुका है अगर आप आइडल में रहते हैं, और जब आप लाइट्स अपनी ऑन करेंगे तो ये 100 परसेंट पे हो जाएगा। ये देखिए, अभी लाइट्स मैंने ऑन कर दी तो ये थोड़ा सा बढ़ जाता, तो ऐसे हो जाता है। वैसे लाइट्स बंद कर दूँगा तो ये 50 परसेंट पे आ जाता है। और एक फीचर ये अनलॉक किया है यहाँ पे कि नीडल स्वीप जैसे बाइक्स में होता है, आप देखते हैं टैकोमीटर और स्पीडोमीटर की नीडल्स जो हैं पहले फुल ऐसे जाती हैं, फुल नाइन्टी डिग्री मतलब जितना मीटर है उतना स्वीप करती हैं और उसके बाद वापस आती हैं। वो सेम चीज़ इसमें भी करी गई है, आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। और आप देख सकते हैं अभी मैं इग्निशन जो है ऑन करूँगा और आप नीडल्स को देखिएगा। ये देखिए, ये फुल स्वाइप ऐसे होता है, स्वाइप चेक, ये भी अनलॉक हुआ है इसमें। और बस यहाँ पे जो है इतनी चीज़ें हैं। और एक है वाइपर टीयर ड्रॉप वाइप, वो भी अनलॉक हुआ है। उसमें क्या है कि अगर आप वाइपर जैसे वॉशर चलाते हैं, वॉशर जब आप चलाएँगे, जब यहाँ पे पानी बचेगा तो वाइपर क्या है वैसे डिफ़ॉल्ट में दो बार वाइप करता है वॉशर के साथ, लेकिन इसमें क्या है दो बार वाइप करने के बाद कुछ सेकंड बाद एक बार और वाइप करेगा तो बाकी का जो रिमेनिंग ड्रॉपलेट्स होती हैं वो जो है पूरी वाइप आउट हो जाएँगी और ये बिल्कुल साफ सुथरा नजर आएगा। ठीक है जी, एक हो गया है वाइपर टीयर ड्रॉप। और इसमें जो चेंजेस किए गए हैं, जो 80 की स्पीड पे एक टन करके आवाज़ आती है और 120 की स्पीड पे स्पीड वार्निंग जो आती है टन करके आवाज़ आती है, वो जो है अनलॉक कर दी गई है, अभी वो हटा दी गई है, अभी वो आवाज़ नहीं आती है। ठीक है जी, जो आई थिंक मुझे थोड़ी सी बहुत डिस्टर्बिंग ही लगती थी, पर ठीक है, अभी हट गई है तो अच्छी बात है।
चलिए, अब चलते हैं इसकी तरफ़ इंफोटेनमेंट इंफोटेनमेंट में आप देखेंगे कि ये ना रेड थीम अनलॉक इसमें करी गई है, पहले ऑरेंज आती थी, अभी रेड जो है मोंटे कार्लो वाली, वो थीम इसमें अनलॉक करी गई है। और अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो है एसी कंट्रोल्स जो हैं आ चुके हैं। ये देखिए, ये सारे जो है एसी कंट्रोल्स यहाँ पे विजिबल हैं। ठीक है, आप यहाँ से भी एसी कंट्रोल कर सकते हैं अपना। और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास आ चुके हैं बहुत सारे मेन्यू जो कि हैं ऑफ़ रोड मेन्यू और टर्बो मेन्यू। ये देखिए off road menu off road menu में आपको व्हील का एंगल बताएगा, ऑल्टीट्यूड बताएगा, ऑयल का टेम्परेचर बताएगा, फ्यूल गेज यहाँ पे आ चुकी है और यहाँ पे जो है टेम्परेचर है गाड़ी का वो आ चुका है। ठीक है, अभी पीछे चलते हैं स्पोर्ट्स मेन्यू। स्पोर्ट्स मेन्यू में देखते हैं टर्बो का प्रेशर, आरपीएम और स्पीड, और उसके साथ जो है ये टीपीएस है और ये है अपना फ्यूल गेज और सेम टेम्परेचर। ठीक है जी, और इसमें जो है एक और चीज़ अनलॉक की गई है, वो है बीट्स साउंड सिग्नेचर। थोड़ी सी जो है बेस और ट्रेबल इन्हांस करी गई है और जो आ, कह लीजिए अगर आपको थोड़ा बहुत वूफर की अगर रिक्वायरमेंट होती है तो ये इससे थोड़ा इन्हांस कर देता है। तो वूफर आई थिंक अभी इसके बाद मुझे आ, बिल्कुल रिक्वायर्ड नहीं है। बहुत अच्छी साउंड सिग्नेचर हो गया तो वूफर की रिक्वायरमेंट महसूस नहीं होती ये मॉड करवाने के बाद। ठीक है जी, ये है इसमें चेंजेस सारे। ठीक है जी, और यहाँ पे तो और कुछ नहीं है। बाकी पहले क्या था, ये वाला सारा चीज़ इधर आता था, लेकिन अभी देखिए vehicle status, sports menu, notifications, off road, ये सब आ गया इसमें। ये सब चीज़ें जो है ऐड ऑन हो चुकी हैं। ठीक है जी, अब और क्या फीचर्स अनलॉक हुए हैं, एक तो है एंटी थेफ्ट अलार्म। ठीक है जी, एंटी थेफ्ट अलार्म मैं एक बार आपको बजा के दिखा देता हूँ। ये देखिए गाड़ी मैंने अभी की निकाल दी है। ठीक है जी, और मैं गाड़ी को अंदर बैठे बैठे लॉक कर देता हूँ। ये एक बार एक्विस्टिक कंफर्मेशन आई, शीशे हो गए अंदर की तरफ। ठीक है जी, अब मैं अंदर बैठे बैठे जो है इसको यहाँ से खोलूंगा थोड़ी देर बाद, जब ये एंटी थेफ्ट अलार्म ट्रिगर हो जाएगा, तकरीबन थर्टी सेकंड्स बाद जो है एंटी थेफ्ट अलार्म जो है ट्रिगर होता है। उसके बाद अगर आ, मैं यहाँ से अंदर बैठे बैठे खोलूंगा तो ये जो है हॉर्न के साथ अलर्ट करना चालू कर देगी गाड़ी। तकरीबन 25 सेकंड्स जो है हो चुके हैं अभी। अभी मैं आपको एंटी थेफ्ट अलार्म ट्रिगर करके बता रहा हूँ और इसको जो है बंद करने का तरीका वो भी बताऊंगा।
बेसिकली क्या होता है, हम सोचते हैं कि एंटी थेफ्ट अलार्म जो है बाहर से कोई ऐसे हिलाएगा या मारेगा तो ये गाड़ी जो है ऐसे शोर मचाएगी। वैसी बात नहीं है। अगर कोई भारी भरकम चीज़ आके गाड़ी पे गिरेगी तो ये अलार्म जो है ट्रिगर होगा, या फिर कोई ऐसे छेड़खानी करने की कोशिश करेगा मेजर लेवल पे तो ये ट्रिगर होगा। अगर आप सोचते हैं कि अगर आप बाहर से हैंडल खींचेंगे और ये ट्रिगर होगा, वैसे नहीं है। बाहर से क्योंकि अगर आप बाहर से क्योंकि आप ये गाड़ी नहीं खोल सकते तो जो चोर है वो क्या करेगा, गाड़ी यहाँ से शीशे को तोड़ेगा यहाँ से और उसके बाद यहाँ से खोलेगा। वो प्रोसीजर होता है गाड़ी चोरी करने का, अगर शीशा तोड़ के वो चोरी कर रहा है तो ठीक है। तो इसलिए ये जो अलार्म है एंटी थेफ्ट, ये अंदर से ट्रिगर करने के लिए ऐसे बनाया गया है, ठीक है जी। अभी आपको मैं बजा के दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये बज गया। अभी इसको ऑफ करने के लिए आपको अनलॉक बटन दबाना है, ये ऑफ हो जाता है उसके साथ ही, ठीक है। ये हो गया एंटी थेफ्ट अलार्म। जी गाइस, तो आपको एंटी थेफ्ट अलार्म जान के कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए चलते हैं अगले फीचर की तरफ। अगला फीचर ये है कि डीआरएल जो है ना हमारी नॉर्मल मोड में चलती रहती हैं, जैसे ही हैंड ब्रेक ऑन रहती है तो वो डीआरएल चलती रहती हैं। डीआरएल अभी जो है वो मैंने डिसेबल कर दी है, बैटरी जो है सेव हो जाती है थोड़ी बहुत, उसके कारण वो अच्छा रहता है, तो मैंने डीआरएल जो है हटा दी है हैंड ब्रेक के ऊपर। और एक अच्छा फीचर ये है कि जब आपका इग्निशन ऑन है, जैसे मेरा अभी इग्निशन ऑन है, तो अगर मैं सिर्फ पहले क्या होता था ड्राइवर डोर साउंड देता था जब आप खोल देते थे इग्निशन ऑन पे, जैसे ये मैंने ड्राइवर डोर खोला तो अभी ये साउंड आ रही है बीप बीप वाली, वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ड्राइवर डोर पे ही आती थी, लेकिन अब वो चारों डोर्स पे आ चुकी है। मैं आपको पीछे का डोर जो है अभी खोल के बता रहा हूँ, ये देखिए, ये देखिए पीछे का डोर खोला, वहां पे बता रहा है पीछे का डोर, और बीप बीप भी हो रही है। ये भी है एक फीचर जो अनलॉक कर दिया गया है। तो गाइस अंदर के सारे फीचर्स मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। फटाफट बाहर से जो है बाहर के फीचर्स बता देता हूँ। ये देखिए अभी गाड़ी अनलॉक करूँगा और लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा, शीशा जो है नीचे आ जाएगा जितना मुझे चाहिए। ये देखिए गाड़ी अनलॉक हुई, शीशा नीचे आ गया, ठीक है जी। और अभी ये लॉन्ग प्रेस करूँगा, ये देखिए शीशा पूरा नीचे चला गया, ठीक है। अभी मुझे अगर शीशा उठाना है, मान लीजिए मैं गाड़ी से निकला, शीशा मेरा हवा लेने के लिए खुला हुआ था, अगर मैंने शीशा ऊपर करना है तो लॉक बटन जो है लॉन्ग प्रेस करूँगा, गाड़ी लॉक होगी, शीशा ऊपर चला जाएगा, ठीक है। एक्विस्टिक कंफर्मेशन आपने सुन ली, सिंगल बीप जो है लॉक पे आती है, डबल बीप जो है अनलॉक पे आती है। और एक फीचर ये अनलॉक किया गया है विजिबिलिटी को एनहांस करने के लिए। मान लीजिए आपने गाड़ी खड़ी की और आप अगर बूट खोलते हैं तो आपकी जो है डीआरएल साइड्स वाली वो जल जाएंगी, वो ये देखिए ये जल गई। यही थे सारे कुछ फीचर्स जो मैंने अनलॉक करवाए हैं। आपको कौन कौन से फीचर्स वर्दी लगे, नहीं वर्दी लगे, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको यह भी अपनी गाड़ी में अनलॉक करवाने हैं तो आप मेरी पुरानी वाली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया कैसे अनलॉक करने हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए वो वीडियो देखिए कैसे अनलॉक करना है, वहाँ पे मैंने प्रोसीजर बताया हुआ है। और मैं आपसे मिलता हूँ अगली वाली वीडियो में। This is Damanpreet Singh signing out, DR Motoverse.